chattisgarh में इन दिनों सामाजिक व राजनीतिक स्तर पर कई तरह की हलचलें देखी जा रही है। एक तरफ जहां प्रदेश में धर्मांतरण व लव जिहाद जैसे मामले बढ़ रहे हैं, तो वहीं राजनीतिक दलों द्वारा एक दूसरे पर अमर्यादित टिप्पणियां की जा रही हैं। इन सभी विषयों को लेकर ग्रैंड ACN news ने durg जिले के समाजसेवी के एस चौहान ने खास चर्चा की। इस चर्चा के दौरान समाजसेवी के एस चौहान ने सभी पहलुओं पर बेबाकी से अपनी बात रखी। आइए देखते हैं समाजसेवी के एस चौहान से हुई खास चर्चा।
नमस्कार दर्शकों, ग्रैंड ACN news की इस खास पेशकश एक मुलाकात में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हमारे बीच के एस चौहान जी मौजूद हैं, लेकिन आज वो एक राजनीतिज्ञ नहीं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता के रूप में नहीं, बल्कि एक समाज सेवी के रूप में हमारे साथ मौजूद हैं और राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक सवालों के जवाब जो सभी के मन में इन दिनों चल रहे हैं और चल भी चलते भी रहते हैं, उसको लेकर हमसे वो चर्चा करेंगे और उसके जवाब वो देंगे। तो सबसे पहले हम उनका स्वागत करते हैं।
नमस्कार।
सर, हम अभी सबसे पहला हम सवाल जो लेंगे, जो chattisgarh से लेंगे, हमारे आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र है और धर्मांतरण के मामले सबसे ज़्यादा यहीं पर होते हैं। और जो ये जो मामले हैं, क्योंकि वो क्षेत्र शायद गरीबी रेखा के उसमें आता है, क्योंकि धार्मिक जो लोग अपना परिवेश बदलते हैं, कहीं ना कहीं आर्थिक मदद के लालच में ही करते हैं। तो ऐसे मामले आगजनी और अन्य कई सारी घटनाओं के कारण बनते हैं। कैसा नज़रिया है आपका उसमें?
देखिए शाहीन जी, जो धर्म परिवर्तन का सीधा सीधा संबंध राजनीति से, धर्म परिवर्तन का लेना देना कोई भी धर्म से नहीं है। सिर्फ अपने समर्थन पे वोट लाना और राजनीति अपनी चमकाना, सत्ता में काबिज होना, यही धर्म परिवर्तन का मूल उद्देश्य होता है। इस वजह से ही तरह तरह की सब चीज़ें की जाती हैं। और ये जो धर्म परिवर्तन है, ये धर्म परिवर्तन ऐच्छिक अगर होता है तो अच्छी बात है कि अगर हम किसी धर्म को या किसी कौम को संस्कारों से प्रभावित होके हम उसकी तरफ जा रहे हैं तो वो अच्छी बात है। लेकिन ये धर्म परिवर्तन जो हो रहा है वो लालच दे के हो रहा है और इसी वजह से भी हो रहा है कि मतलब दबाव भी डाला जा रहा है। कोई कई कई ऐसी जगहें हैं जहाँ पर क्रेडिट कार्ड वालों से डाटा लिया जाता है और उनको पैसे भी दिलवाए जाते हैं और उनको डिफ़ॉल्टर करवाया जाता है, फिर उनको परेशान किया जाता है, फिर वो लोग जाते हैं धर्म परिवर्तन वाले कि हम आपका क्रेडिट कार्ड का पैसा चुका देंगे। तो ऐसे दबाव में आके लोग धर्म परिवर्तन करने पे मजबूर हो जाते हैं। लेकिन वहाँ पर जो लोग धर्म परिवर्तन नहीं कर रहे हैं, उन लोग क्या होता है कि उन लोग बोलते हैं कि जैसे आदिवासी जो भाई बहन है हमारे अनुसूचित जनजाति को जो जो अनुदान मिलता है, जो रियायतें मिलती हैं, तो वो उन्हीं लोगों को मिलनी चाहिए, धर्म परिवर्तन करने वालों को नहीं मिलनी चाहिए। इसीलिए आपसी संघर्ष वहाँ पर पैदा हो जाता है। जो आपसी संघर्ष हम लोग बस्तर में देख देखने को मिल रहा है वो इसी के कारण है कि जो रियायतें मिल रही हैं वो रियायतें उन लोगों को नहीं मिलनी चाहिए जब वो धर्म परिवर्तन कर चुके हैं। तो आप या इधर रहें या उधर रहें। और दूसरी बात यह है कि धर्म परिवर्तन रुकना चाहिए। जबरिया धर्म परिवर्तन जो है वो बिल्कुल कानूनी अपराध है और उसको नहीं होना चाहिए। आप आप सीधा कोर्ट में जैसे कोर्ट मैरिज कराते हैं हम लोग, रजिस्टर्ड मैरिज कराते हैं और कोर्ट में अगर रजिस्टर्ड तलाक कराते हैं, तो आप ऐसा ऐसा सिस्टम ला दीजिए जिससे कि क्या है, जबरिया जो चीज़ें हैं वो रुक जाएंगी। जी।
मैं जानना चाहूँगी कि लव जिहाद क्या है और इसे गलत क्यों मानते हैं?
लव जिहाद जैसी पाक चीज़ एक्चुअल में नहीं है। लव भी अपने आप में पाक है और जिहाद भी पाक है। कुरान में, कुरान का अगर आप निचोड़ देखेंगे, आप तो उसी कौम से हैं, लेकिन कुरान का अगर आप निचोड़ देखेंगे तो वो निचोड़ है ईमान। पूरा कुरान और जो पूरा मुस्लिम समुदाय है वो ईमान पे टिका हुआ है। ईमान का मतलब होता है न्याय, न्याय का मतलब होता है सही। तो जिहाद का मतलब, पहले जिहाद अपने को देखना जरूरी है कि जिहाद का मतलब क्या होता है। जिहाद का मतलब होता है कि प्रोटेक्शन, अपनी, अपने परिवार के लिए, खुद के लिए, अपनी कौम के लिए, अपने समाज के लिए प्रोटेक्ट करने के लिए हम जब एग्रेसिव होते हैं तो वो जिहाद है। उसके लिए जब हम, जब अपने आप को प्रोटेक्शन करने के लिए जब हम तलवार उठाते हैं तो वो जिहाद है। तो ये, इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप एग्रेसिव हो जाओ और अपनी कौम को आप, आप कौम की जन संख्या बढ़ाएं, इसका मतलब ये नहीं होता। क्योंकि न्याय का मतलब होता है सही, और हमें क्या सही है वो करना चाहिए, ना, ना कि हमारी कौम के लिए क्या है वो करना चाहिए। सही को तवज्जो देना चाहिए, कौम को नहीं। इसी व-, और ये कट्टरता जो है वो कौम का तवज्जो देती है, सही को तवज्जो नहीं देती है, इस वजह से। और लव का मतलब होता है कि जब हम दूसरे की खुशी में अपनी खुशी ढूंढें। जैसे एक बच्ची है, आप अगर उसको खिलौना ला के देते हैं, जब वो खुश होती है तब आपको खुशी मिलती है, तो that is called love. कि तुमको जो पसंद है वही बात कहेंगे, तुम दिन को अगर रात कहो तो रात कहेंगे, तो that is called love. तो लव जो है, लव एक बहुत ही पाक चीज है। अगर लव के कारण
एक, एक भाषा में इसको ब्लाइंड भी माना जाता है, प्यार अंधा होता है।
ना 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 ना, प्यार अंधा तो होता ही नहीं है, और जो प्यार अंधा हो वो प्यार होता ही नहीं है।
विश्वास और अंधविश्वास में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। प्यार विश्वास का नाम है और अंधविश्वास जो है वो कट्टरता पैदा करता है, वो, वो सही और गलत पैदा नहीं करता। सही और गलत जो है वो उसको देखने की क्षमता उसमें कट्टरता में ख़त्म हो जाती है। इस वजह से क्या होता है कि हमारे जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं वो कट्टरता, कट्टरतावश सही का, सही का समर्थन नहीं करते, कौम का समर्थन करते हैं। जैसे आप मान लीजिए कि आ, कुछ मुस्लिम समुदाय से मैंने आ, देखा था कि वो ये बोलते हैं कि कुछ लोग अगर मान लीजिए आपराधी तत्व के लोग हैं तो उसके लिए मुस्लिम कौम को क्यों दोषी पहन माना जाता है। तो एक बात बताइए कि क्या आपने इस चीज़ का विरोध तो किया, लेकिन क्या आपने इस चीज़ का विरोध किया जो आपके कौम के, जो मुस्लिम कौम के जो, जो आपराधिक तत्व के जो लोग हैं जो गलत काम कर रहे हैं, क्या उन लोग का विरोध किया आपने? जब आप उनका विरोध करेंगे तब जाके दूसरे लोग भी आपका विरोध कभी नहीं करेंगे। तो हम, हम सही को बोले ना, गलत का विरोध करें, भले वो हमारी कौम में हो भले वो दूसरी कौम में हो, लेकिन हम कौम को गलत बता देते हैं, कौम को सही बता देते हैं। तो कौम कभी सही और गलत का नहीं होता, सही सही चीज़ें होती हैं, सही को हमारे को देखना चाहिए। और हम लव के कारण अगर जिहाद करते हैं, प्रोटेक्शन करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन हम जिहाद के कारण अगर लव करें तो गलत बात है। जो भी घटनाएँ होती हैं तो वो जिहाद के कारण लव किया जाता है ना, उसके कारण वो गलत चीज़ हो जाती है। लव के कारण अगर जिहाद किया जाता है तो ऐसी कोई घटनाएँ सामने आती ही नहीं है।
जैसे इसी तरह की घटना अभी रायगढ़ में पिछले दिनों हुई कि महिला के गर्भपात कराने के दौरान ही उसकी मृत्यु हो गई और उसके आखिरी बयान के आधार पर भारतीय जनता पार्टी के द्वारा इसको लव जिहाद का नाम दिया गया।
जी।
और अब जो है क्या इस लव जिहाद जैसे मामले इसमें संभव हैं और क्या इसमें अपने को पहल करना चाहिए? क्योंकि एक अगर मान लो यहाँ प्यार और उसका वो था मीनिंग दोनों की प्यार की थी और शादी की थी और गर्भपात कराने के दौरान अगर मृत्यु हुई है और उसका बयान जो था उसके आधार पर भाजपा द्वारा ऐसा जो पहल करना और इसको लव जिहाद बताना कहाँ तक सही है?
देखिए, ये लव के लिए जिहाद नहीं था, ये जिहाद के लिए लव था। अगर वो लव के, मैं आपको पहले ही बताया कि लव में दूसरे की खुशी देखी जाती है, अपने पार्टनर की खुशी देखी जाती है। जिहाद में मतलब आप अपनी कौम की संख्या बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उसको अलग वे में ले गए। और जिन जो जिहाद जिहाद बोलते हैं उनको भी ये पता नहीं रहता कि एक्चुअल में जिहाद क्या है। तो जिहाद प्रोटेक्शन के लिए एग्रेसिव होना, प्रोटेक्शन के लिए हम आक्रामक हो जाएं, अपनी रक्षा के लिए हम आक्रामक हो जाएं, that is called जिहाद। लेकिन आप लोग आक्रामक होंगे अपनी कौम को बढ़ाने के लिए, अपने अपनी बातें मनवाने के लिए, खुद की बातें मनवाने के लिए, तो ये लव कहाँ रहा? अगर मान लीजिए हम किसी बच्चे को ये मारते हैं या किसी पत्नी को मारते हैं अपने खुद के कारण कि हमारे अंडर में रहे, हमारे मानसिकता के हिसाब से चले, तो ये संभव ही नहीं है। तो मानसिकता का भी बहुत ज़्यादा फ़र्क है। आप एक उगते सूरज को प्रणाम करता है तो एक डूब डूबते हुए सूरज को प्रणाम करता है, उसके बाद सजदा करता है। एक ट्रेडिशनल में रहना चाहता है तो दूसरा टेक्निकल में रहना चाहता है। एक को आज़ादी चाहिए, एक को पर्दा, एक पर्दे में रहना चाहता है। तो मानसिकता में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इस वजह से ये सब चीज़ें आती हैं और हम किसी के ऊपर आधिपत्य जमाना चाहते हैं। और लव तो आधिपत्य नहीं जमाना चाहता, और लव तो समाना चाहता है ना किसी में। आप समा जाएं किसी में, आप किसी के ऊपर हुकूमत ना करें। लेकिन यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, जो ये जो घटना हुई है, वो तो आधिपत्य की घटना है, वो तो जोर ज़बरदस्ती की घटना है, वो तो तो इसमें जो जिहाद को भी मतलब शर्म, जिहाद नाम को भी शर्मसार किया हुआ है उन्होंने। तो जिहाद के कारण जो मतलब जो एक अंधविश्वास लेके चल रहे हैं, अंधविश्वास जो लेके चल रहे हैं, तो उसके कारण उसका ये परिणाम है। और ये एक्चुअल में मुस्लिम समुदाय की ये संस्कार देखिए किसी भी चीज़ के गलत नहीं होते। कुरान में एक भी एक भी लाइन, एक भी शब्द आप मेरे को ये बता दीजिए कि किसी कौम के खिलाफ हो, किसी समाज के खिलाफ हो, किसी देश के खिलाफ हो, एक भी लाइन, एक भी वर्ड आप बता दीजिए। नहीं, सिर्फ कुरान में सिर्फ और सिर्फ न्याय की बात बोली गई है, ईमान की बात बोली गई है, और ईमान बोलता है कि सही करिए। लेकिन हम, लेकिन कुरान गलत नहीं है, लेकिन हम पढ़ने वाले जो हैं वो हम अपनी अपनी मानसिकता के हिसाब से पढ़ते हैं। एक्चुअली ट्रेडिशनल के हिसाब से मुस्लिम समुदाय चल रहा है, ट्रेडिशन के हिसाब से, टेक्निकल के हिसाब से नहीं चल रहा है, आज की सोच के हिसाब से नहीं चल रहा है। आज आप मदरसे में आप भेजना चाहते हैं, लेकिन आज की जो आपकी नीड है, जो ज़माने के साथ नीड है, वो स्कूल में, कॉलेजेस में और और उच्च शिक्षा में पढ़ने की नीड है। आप आज की जो नीड है वो पर्दा में रहने की नहीं है, खुले वातावरण वातावरण में अपने को एक्सपोज करने की डिमांड है, तो वो आप कर नहीं रहे हैं। आप शिक्षा, उच्च शिक्षा दे नहीं रहे हैं बच्चों को, तो बच्चे शिक्षा नहीं उच्च शिक्षा पा रहे हैं, तो क्या होगा? उसका परिणाम यही होगा कि वो विश्वास नहीं, अंधविश्वास की तरफ जाएंगे।
जब आपको तौलने की क्षमता ही नहीं है, तौलने की क्षमता सिर्फ एक ही चीज़ से आ सकती है, वो है शिक्षा, और आपको तौलने की क्षमता ही नहीं है कि क्या सही है और क्या गलत है, तो आप बेसिक नेचर ही इंसान का यही रहता है कि वो अगर पॉजिटिव चीज़ों को नहीं जानता है तो नेगेटिव चीज़ों के पास ही जाएगा, क्योंकि अंधेरा विद्यमान है लेकिन जब सूरज उगता है तब उजाला होता है। अगर मान लीजिए कि सूरज अगर हटा दिया जाए तो अंधेरा है, अंधेरे को लाना नहीं पड़ता, सूरज को लाना पड़ता है, पॉजिटिविटी को लाना पड़ता है, नेगेटिविटी अपने विद्यमान में रहती है। तो हमें शिक्षित करना इस कौम को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मदरसे से ज़्यादा आप अगर स्कूलों में ज़्यादा विश्वास रखेंगे तो आप, मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप मदरसे में जो पढ़ाई करवाई जाती है कौम के प्रति और संस्कारों के प्रति वो छोड़ देना चाहिए, नहीं, उसको साइड बाय साइड रखिए, आप सिखाइए, लेकिन मेन जो शिक्षा देनी है वो शिक्षा देंगे तो मुस्लिम समुदाय को खुद को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, दूसरे कौम को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, तीसरे कौम को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, और जो सही चीज़ है वो वो कर पाएंगे।
अभी आपने पर्दे की बात की और मदरसे की बात की, तो मैं एक क्योंकि खुद मुस्लिम कौम से हूँ तो आपको बताना भी चाहूँगी, इसमें आपकी राय जानना चाहूँगी, आपकी क्या राय है अपनी पर्सनल, क्योंकि जब मुस्लिम लड़कियों को हिजाब के लिए बोला जाता है कि वो हिजाब पहनती हैं या वो, तो उन पे कोई प्रेशर फैमिली का नहीं होता है कि वो उनको हिजाब पहनना ज़रूरी है। बचपन से क्योंकि उनको पर्दे में रहने के लिए बोला जाता है, गैर लोगों के सामने से आने से उनको रोकने के लिए, उनके मतलब उनकी मंशा होती है कि हमको किसी के सामने नहीं जाना है, वो उनके इन उन पे कोई प्रेशर नहीं होता। लेकिन ये एक मुद्दा बनाया जाता है कि उनका नकाब हटाओ, हिजाब हटाओ, तभी हम उनको स्कूल में आने देंगे, प्रवेश करने देंगे। और दूसरी बात मदरसे की की आपने, तो मदरसे में जैसे क ख ग होता है, वैसे अलिफ बे ते होता है। जब हम क ख ग नहीं पढ़ेंगे तो पूरी पाठशाला का पाठ कैसे पढ़ेंगे? तो मदरसे को दूसरे तरीके से तौल कर देखा जा रहा है। मदरसे में गलत ही बात सिखाई जाती है, मदरसे में उग्र होना सिखाया जाता है, ये ऐसा चर्चाओं में भी है और ये अहम मुद्दा भी रहता है, देश की राजनीति बोलो या प्रदेश की राजनीति में बोलो, इसमें आपकी क्या राय है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मदरसे को गलत नहीं बोला जा रहा है, लेकिन मदरसे के कारण जो आप अच्छी चीज़ें पढ़ सकते हैं वो उससे वंचित हो रहे हैं, इस वजह से गलत बोला जा रहा है। क्योंकि आप मान लीजिए कि आप अगर सिर्फ चावल चावल खा रहे हैं तो आपको चावल खाना गलत नहीं है, लेकिन दाल भी खाना ज़रूरी है, सलाद भी खाना ज़रूरी है, और जो पौष्टिक जो सब्जियां हैं वो भी खाना ज़रूरी है, चपाती भी खाना ज़रूरी है। उस चीज़ से आपको वंचित रखा जा रहा है और आपको बोले कि सिर्फ आप चावल खाइए, तो चावल से सिर्फ आप अपने शरीर को ठीक नहीं रख सकते, क्योंकि आपको बैलेंस डाइट चाहिए तो दूसरी चीज़ें भी आपको करनी पड़ेंगी। मैंने ये नहीं बोला है, या जो सही सोच जो है वो मैं ये कह रहा हूँ कि सही सोच किसी का विरोध नहीं करती, लेकिन उस चीज़ को एक्सेप्ट भी करवाती है जो सही चीज़ें हैं। हम मदरसे का विरोध नहीं करते हैं, लेकिन जो आज की डेट में ज़रूरी है वो चीज़ को लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस वजह से मुस्लिम कौम जो है वो पिछड़ते जा रही है। जैसे मान लीजिए कि आप सिर्फ ट्रेडिशनल पे चलेंगे मान लो, और आप टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल नहीं करेंगे। आज अगर आपके पास मोबाइल है, वो टेक्नोलॉजी है, अगर आप वही पुराने ढर्रे पे अगर फ़ोन पे ही चल रहे हैं तो आप कहाँ रहेंगे बताइए। अब फ़ोन का आप लोग मतलब हम लोग ये स, आ, समझ जाते हैं, मुस्लिम समुदाय ये समझ जाती है कि हम फ़ोन का विरोध कर रहे हैं, तो हम फ़ोन का विरोध नहीं कर रहे, हम ये बोल रहे हैं कि आप लोग भी मोबाइल लीजिए ताकि हमारा कम्युनिकेशन भी जो है वो अच्छा हो सके। हमारा हमारा मदरसे से कोई भी विरोध नहीं है। हमारा स्कूलों में जाने के लिए हम बोल रहे हैं कि आप स्कूल में भेजेंगे तो हम एक सामाजिक, एक समाज के जो एक अच्छे प्राणी हैं वो बन सकेंगे। तो वो शिक्षा भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस वजह से। और जैसे आपने हिजाब बताया, तो देखिए जैसे हम जो संविधान हमारे को बोलता है कि हम पगड़ी पहन सकते हैं, हम ये कर सकते हैं, हम बुरखा लगा सकते हैं, तो वही संविधान हमारे को बोल, जो संविधान हमारे को बोलता है कि हम हाथ घुमा सकते हैं, तो वही संविधान हमारे को बोलता है कि आप हाथ घुमा सकते हो लेकिन वो दूसरे को लगना नहीं चाहिए। अगर वो दूसरे को लगेगा तो आप हाथ नहीं घुमा सकते। तो वो अगर मान लो कि आपको संविधान ये बोलता है कि बुर्का पहन के आना है, तो वही स्कूलों में अगर या आपके जो ऑफिस है, मान लीजिए आप अपना संविधान अगर करते हैं कि मेरे ऑफिस में अगर एंटर होना है तो जूते उतार के एंटर होना पड़ेगा, तो क्या ये गलत है? लेकिन आप बोलोगे कि नहीं, मेरे को तो संवैधानिक हक है कि मैं जूते पहनूंगा। आप जूते पहनने का आपको संवैधानिक हक है, लेकिन जिस जिस घर में आप जा रहे हैं तो वो उस घर का मालिक है। उस घर के मालिक के हैसियत से उसको भी ये हक है कि मेरे घर में जूते बाहर उतार के आया जाएगा। तो क्या वो गलत है? वो गलत नहीं है। अगर आप, आपको जूते नहीं उतारना है तो आप उनके घर के अंदर मत जाइए, आप वहाँ उस घर में जाइए जो मतलब जूते पहन के आपको अंदर एंट्री करवा रहा है, उनके घर जाइए, उस दु, उस दुकान में जाइए, आपको कौन बोलता है? तो ये गलत नहीं है, आप अपनी जगह सही हैं, वो अपनी जगह सही हैं। जी।
थोड़ा धार्मिक, थोड़ा बहुत ही ज़्यादा धार्मिक हो जाएगा। <laughs> क्या हिंदू और मुस्लिम हाँ। लड़के और लड़कियों की शादी होना चाहिए या इसको गलत कितना मानते हैं?
देखिए, गलत मानसिकता जो होती है, मानसिकता जो है, संस्कार जो हैं, वो बहुत ज़्यादा ऑपोजिट है। इस वजह से आ, सभी चीज़ें अभी देखिए, जैसे मैंने पहले भी बोला कि एक संस्कार बोलता है, एक बोलता है कि उगते सूरज को प्रणाम करना चाहिए, एक बोलता है डूबते सूरज में सजदा करना चाहिए, एक बोलता है कि ट्रेडिशनल अपनाना चाहिए, एक बोलता है टेक्निकल अपनाना चाहिए, एक खुले विचारों का है, एक प्रोटेक्ट विचारों का है, एक एग्रेसिव है, एक क्षमा क्षमा को ज़्यादा तवज्जो देता है, एक बोलता है कि मैं मैं आज़ादी आज़ादी मैं देना चाहता हूँ, और दूसरा बोलता है कि मैं प्रोटेक्ट में रखना चाहता हूँ, मैं अपने उसमें रखना चाहता हूँ, अपने अपने दायरे में रखना चाहता हूँ। तो ये मानसिकता का बहुत ज़्यादा फ़र्क है। एक राइट टू लेफ़्ट लिखता है, एक लेफ़्ट टू राइट लिखता है, एक सिर्फ मूछी रखता है, दाढ़ी नहीं रखता है, एक दाढ़ी रखता है और एक मूछी नहीं रखता, मूछी नहीं रखता है। तो ये मानसिकता का, मानसिकता, एक पर्दे में रहना चाहता है, एक खुले में रहना चाहता है, तो ये मानसिकता का बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तो और अगर मान लीजिए कि लड़का और लड़की इतने ज़्यादा परिपक्व हैं कि वो वो क्षणिक सभी चीज़ें देख के, क्षणिक सभी चीज़ें देख के ना करें, डिसीजन ना लें, और अगर वो एक परिपक्व हैं दोनों जन, तो वो अगर उसके हिसाब से अगर मान लो शादी करते हैं तो ठीक बात है, नहीं तो मानसिकता में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, संस्कारों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, तो एडजस्टमेंट वो कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ये हमारे को देखना पड़ेगा। और अगर वो कर सकते तो ठीक है, नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं। संविधान कभी भी कोई किसी को भी किसी कौम के साथ जुड़ने से या शादी करने से नहीं रोकता है। संविधान सिर्फ ये बोलता है कि आप सही उम्र के हैं, सही मानसिकता आपकी है कि नहीं है, उसके हिसाब से ही आप काम करिए।
आपने बोला संविधान नहीं रोकता है, जब अपना मन बना लिया किसी ने, शादी किसी भी कास्ट में करना हो, दिल आ गया, या अगर वहाँ पर लव जैसा अफेयर जैसा मामला हो, तो लेकिन इसको धार्मिक और राजनीति को मिला करके इस परिप्रेक्ष्य में इसको मुद्दा बना करके अक्सर कर इसकी राजनीति रोटी सेकी जाती है। अक्सर इसको लव जिहाद का नाम देकर, कहीं इसको बगावत का नाम देकर, कहीं और भी आतंकवादी और कई तरह का नाम देकर इसको गलत ठहरा जाता है, इसकी राजनीति रोटी सेकी जाती है। इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, कोई भी कौम के ऊपर सवाल अगर उठाता है तो वो गलत है।
लेकिन कोई सही चीज़ के ऊपर अगर सवाल उठाता है और गलत चीज़ के, गलत अगर कोई चीज़ हुई है और उस पर अगर वो सवाल उठाता है तो क्या वो सही नहीं है? किसी कौम का विरोध नहीं है, गलत चीज़ों का विरोध है, और गलत चीज़ों का विरोध करना भी चाहिए, भले वो किसी भी कौम के द्वारा हो। ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं कि किसी भी कौम के द्वारा हो। अब अगर मान लो कि मैंने पहले ही बोला कि अगर जिहाद के कारण लव किया गया है तो वो तो गलत है ना, और जिहाद समझ में भी नहीं आ रहा है उनको। लव मैरिज हो सकती है, लव हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन लव भी जो होना चाहिए वो अंधविश्वास में नहीं होना चाहिए, अंधा नहीं होना चाहिए, वो जागरूक होके होना चाहिए कि हाँ विश्वास में आके होना चाहिए कि हम पूरी सब चीज़ों को समझें और उसके बाद हम लव करें और उसके बाद हम हमारे को शादी करनी है तो करें, और कोई भी कोई किसी भी कौम में हम करें उसकी मतलब अच्छे से जांच पड़ताल करें। अगर हम उसी कौम में कर रहे हैं मान लो, तो उसकी भी मतलब लड़कियों लड़की के बारे में भी जांच पड़ताल करें, लड़के के बारे में भी जांच पड़ताल करें, तब उसके बाद हम लोग एडजस्ट हो सकते हैं कि नहीं दोनों के साथ, वो करें। और राजनीति में अगर ऐसा, भारतीय जनता पार्टी की मैं बात बताता हूँ, तो भारतीय जनता पार्टी गलत का विरोध करेगी ही करेगी और करना भी नहीं चाहिए, करना भी चाहिए, भले ही वो किसी भी कौम के खिलाफ हो, फिर वो भारतीय जनता पार्टी को किसी भी कौम के खिलाफ भले वो खड़ा कर दे, उससे कोई लेना देना नहीं है भारतीय जनता पार्टी को। भारतीय जनता पार्टी जो समाज के लिए सही होगा वो करेगी और मुखर होके करेगी। और भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है कि वो इस बात को बिल्कुल ताक में रखती है कि कितने लोग हमारे विरोध में हो रहे हैं, लेकिन हम सही के साथ में हैं। ये भारतीय जनता पार्टी का मूल उद्देश्य है और यही मिशन है।
मैं अंत में एक बात पूछना चाहूँगी या अपनी भी राय इसमें रखना चाहूँगी, मैं कहाँ तक सही हूँ या गलत मुझे नहीं पता। ये वर्ग होते हैं, मध्यम वर्ग और भी, लेकिन इसमें अपना जो देखा गया है, जो तबका कह सकते हैं एक, एक शब्दों में, जो ये लव जिहाद हुआ और हिंदू मुस्लिम की शादी को गलत मानना हुआ, ये सब एक तबके के अंदर ही है। लेकिन अगर दूसरा ही तबका, दूसरा वर्ग ही देखा जाए तो जैसे सोशल मीडिया में ज़्यादा वायरल भी हो रहा है इन दिनों काफ़ी, शाहरुख खान के की जो बेटी है वो अमिताभ बच्चन के घर की पौत्र वधू बनने वाली, ऐसा सोशल मीडिया में वायरल हुआ है, मैंने देखा भी है। मैं नहीं जान सकती हूँ कि कहाँ तक सही है गलत। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये ज़्यादातर जो है मध्यम वर्गीय लोगों के बीच में इस तरह की अड़चने या फिर ऐसे मामले लव जिहाद वाला ज़्यादा आता है, ऐसा क्यों?
देखिए, यहाँ पर मैं फिर बोलूँ, बोलना चाहूँगा कि जैसे मुस्लिम कौम है, ठीक है, मुस्लिम कौम के जो संपन्न आप घर देख लीजिए, संपन्न घर देख लीजिए, वो कहाँ पर भेजेंगे अपने बच्ची को और बच्चे को पढ़ने के लिए? बाहर भेजेंगे। आप कॉन्वेंट स्कूलों में भेजेंगे, आप मदरसे में तो भेजेंगे नहीं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ हो रही है? जो लोग वहाँ पर मदरसे में भेज रहे हैं, कॉन्वेंट स्कूल में नहीं भेज रहे हैं, वहाँ प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं हो रही है जहाँ पर बच्चे एजुकेटेड हो रहे हैं, वो वहाँ पर प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं हो रही है। अब जैसे आप शाहरुख खान की जो बेटी का आपने बोला, तो वो एक ऐसा आपको लगता है कि वो जो परिधान पहनने चाहिए, जो बुर्का पहनना चाहिए, जो पूरी जो संस्कारों के जो एक ट्रेडिशनल जो संस्कार होते हैं मुस्लिम्स के, वो ट्रेडिशनल संस्कार पूरे अपनाती है, ऐसा तो दिखा नहीं। तो वो ट्रेडिशनल के साथ टेक्नोलॉजी भी अपना रही है। बिल्कुल उनके घर में उनको संस्कार देते रहोगे, कुरान पढ़ाते होंगे और इससे कोई परहेज नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ ए बी सी डी भी पढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और कॉलेज में भेजना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भले ही उस कॉलेज में आप बुर्का पहन के ना जाएं, लेकिन बुर्का पहनने से ज़्यादा ज़रूरी है हमारी मानसिकताओं को खोलना। हम अगर अपनी मानसिकताओं को खोलते हैं, मुस्लिम समाज अगर मान लीजिए अपनी मानसिकताओं को खोलता है, तो वो वो इस बा इस बात को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं देगा कि मेरी बच्ची या हमारे घर की महिलाएं पर्दे में रहें। वो अगर आपकी मानसिकता है तो वैसे भी आप पर्दे में, वैसे भी आप अपने हद में रहेंगे, उससे कोई लेना देना नहीं है। दूसरी बात यह है कि आज जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुस्लिम समुदाय की जो है वो शिक्षा को लेके है। और आप ये बताइए कि कोई भी कौम हो, अगर वो अशिक्षित है, कोई भी कौम, मैं मुस्लिम कौम की बात नहीं बोल रहा हूँ, कोई भी कौम अगर अशिक्षित है तो क्या उनकी उस कौम में प्रॉब्लम्स नहीं आ रही है? बिल्कुल आ रही है। उनके घर में प्रॉब्लम्स नहीं आ रही है? बिल्कुल आ रही है। उनके खुद के निजी जीवन में प्रॉब्लम्स नहीं है? बिल्कुल है। एक मतलब प्रॉब्लमेटिक जो आदमी है वो उस कौम के कारण प्रॉब्लम में नहीं है, उस अपनी खुद की एबिलिटी उसने ऊपर नहीं की है, उसके कारण प्रॉब्लम में है। ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ कि मुस्लिम समुदाय के सभी लोग प्रॉब्लम में हैं, लेकिन जो पढ़े लिखे हैं, और दुर्भाग्यवश मुझे ये बोलना पड़ता है कि ऐसे कम हैं, क्योंकि संस्कारों को बहुत ज़्यादा, संस्कार को बहुत ज़्यादा उन्होंने तवज्जो दिया हुआ है अपने जो अपनी ट्रेडिशंस को हैं, तो उसको बहुत ज़्यादा तवज्जो दिया है, टेक्निकल को वो तवज्जो नहीं दे रहे, इस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। और जो भी कौम टेक्निकल्स को तवज्जो नहीं देगी, शिक्षा को तवज्जो नहीं देगी, प्रशिक्षण को तवज्जो नहीं देगी, वो पीछे होगी।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक तीनों मुद्दों का विश्लेषण आपने बहुत अच्छे से किया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो ये थे के एस चौहान सर, समाज सेवी। उन्होंने काफ़ी सारे समाज के और धार्मिक और राजनीति सवाल जो सभी के मन में थे, मेरे भी मन में थे, उसके जवाब उन्होंने दिए और लव जिहाद को लेकर के भी उन्होंने काफ़ी अच्छा विश्लेषण दिया है। तो लगातार हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए ग्रैंड ACN news. नमस्कार।
news बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, आप बने रहे ग्रैंड ACN news के साथ। तब तक के लिए इतना ही, नमस्कार।